अगर आप ढूंडोगे तो आपके आसपास हर चीज में गड़ेत हैं, mathematics है नमशकार प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा 7 के पाट नमबर 3 को समझेंगे पाट का नाम है सांखे की, अंग्रेजी में इसे statistics कहते हैं पाट में मुख्य दो भाग है, पहला भाग है पाईग्राफ, व्रत्तारेख और दूसरा भाग है अर्थमाटिक मीन जिसको हम हिंदी में समानतर माध्य कहते हैं समानतर माध्य केंद्रिय प्रवर्ति का भाग है, सेंट्रल टेंडेंसी का इसके लिए हम दूसरी वीडियो बनाएंगे और इस वीडियो में सिर्फ व्रत्तारिक की बात होगी जैसा कि आप सबने learning outcome का exam दिया ही होगा learning outcome किसी भी पार्ट में सीखने वाली सारी बाते होती हैं अर्थात किसी भी पार्ट के बाद बच्चों को क्या चीज़ें समर्ज में आ जानी चाहिए या उन्हें क्या कुछ पता होना चाहिए उसी को हम learning outcome कहेंगे तो सांख्य की पार्ट के पहले भाग में जो कि व्रत्तारेक है उसमें बच्चों को दैनिक जीवन से सम्बंदित आंक्डों को पाई आरेक द्वारा प्रदर्शित करना आना चाहिए बच्चों को पाई ग्राफ की अवधारना स्पष्ट होनी चाहिए तथा वे उसका निरूपन कर लेते हों बच्चे व्रत्तारेक या पाई ग्राफ खीज लेते हों तो ये आपके इस पाट के लर्निंग आउटकम्स हैं अभी आपको भले ही समझ ना आ रहे हों पाट के बाद इन शब्दों का अर्थ और इन लर्निंग आउटकम्स का अर्थ आपको क्लियर हो जाएगा जैसा कि मैंने बताया लेसन 3 का नाम है सांख्य की और इसका पहला भाग है व्रत्तारेक सांख्य की आपके किताब के पेज नंबर 73 73 पे है और ये जो चित्र है इनी को हम व्रत्तारेक कहते हैं प्रता रेक बनाने के लिए हमें कमपस या परकार की आवशक्ता होती है और चांदे की शिक्षन शुरू करने से पहले मैं आपसे दो प्रश्न पूछूंगी इन प्रश्नों का जवाब आपको पूरी वीडियो में खोजने की कोशिश करनी है और अंत में मैं आपको इन दोनों प्रश्नों के उत्तर बताऊंगी भी तो ये एक इंट्रेस्टिंग काम है अगर आप पूरी वीडियो के दोरान इन प्रश्नों के उत्तर ढूणने की कोशिश करेंगे पहला प्रश्न है क्या आप बता सकते हैं कि वृत के पूर्ण कोण का मान कितना होता है या वृत का पूर्ण कोण कितने अंश का होता है आप सबको पता है वृत मीन्स सर्कल सर्कल में जो सेंटर है सेंटर पे कोण कितना होता है अर्द वृत में 180 होता है कक्षा 6 में आपको कोड पढ़ाए गये थे उसमें आपको बताया गया था कि इस तरह से 90 डिगरी का कोड है इसका आधा 45 डिगरी का कोड होता है और ये 180 डिगरी का कोड है तो मेरा पहला प्रशन है कि किसी भी वृत का पूर्ण कोण कितना होता है पूर्ण कोण का अंच कितना होता है आप इस प्रश्न को दिमाग में रखिएगा अगला प्रश्न है क्या आप बता सकते हैं कि दीवार घडी के डायल पर लिखी किनी भी दो संख्याओं दो संख्याओं में आपको ध्यान रखना है यहाँ पर क्रमागत संख्याओं भी हो सकती है और अलग संख्याओं भी हो सकती है कि बीच का कोण कितना होता है अगर मैं क्रमागत संख्याओं को लूँगी तो इस घडी में बारा और एक से अगर हम त्रिज्या खीचेंगे केंद तक तो त्रिज्य खंड का कोड कितना होगा त्रिज्या जब हम खीचते हैं तो इस वृत के इस भाग को त्रिज्य खंड या सेक्टर कहते हैं हर सेक्टर का एक कोड होता है और उस कोड का माप आपको निकालना है तो आप मेरी बात ध्यान से सुनेंगे वीडियो ध्यान से सु सोच के बताएंगे कि किसी भी घड़ी में 12 संख्याएं होती हैं किनी भी दो संख्याओं के बीच अगर कोण का माप पूछा जाएगा उनसे बनने वाले त्रिज्य खंड के कोण का माप पूछा जाएगा तो कितना होगा इसका संबंध भी आपके पूण कोण से है क्योंकि आपको पूण कोण को ही इन छोटे-छोटे त्रिज्य खंडों में विभाजित करना होगा आईए अब हम शिक्षन शुरू करते हैं वृत्ता रेख या पाई ग्राफ की अवधारना तथा निरूपन इंग्लिश में इसको पाई चार्ट कहते हैं अब पाई चार्ट को हम पढ़ते कैसे हैं या समझते कैसे हैं ये प्रश्ण आपके ही किताब का उधारन लिया है मैंने जिससे आप अपनी किताब को मेरे शिक्षन के साथ लिंक करते जाएंगे और बहतर समझ पाएंगे किसी बच्चे द्वारा एक दिन, एक दिन में कितने घंटे होते हैं? चौबीस घंटे, ये सब तो हमें पता ही है एक दिन के चौबीस घंटों को किसी बच्चे ने विबिन, क्रिया कलापों में व्यतीध किया गया समय इन सभी समय को हमने लिख लिया, स्कूल में वह बच्चा 6 गंटे रहा, उसने 8 गंटे की नींदली, मतलब 24 गंटे में से वो विद्याले 6 गंटे के लिए गया, 8 गंटे वह सो गया, 4 गंटे उसके मनोरंजन के लिए, टीवी देख लिए मानलीजिये, 3 गंटे उसने कार्य किया, अपना स्कूल का होमवक किया, इसी चीज को जब हम वृत में दिखाएंगे, तो विभिन वृत्ता खंड बनाने पड़ेंगे, और हर वृत्ता खंड में हमें वो पर्टिकुलर क्रिया कलाप लिखना पड़ेगा, जैसे स्कूल में वह 6 गंटे रहा, तो स्कूल का वृत्त खंड हम थोड़ा सा बड़ा बना देंगे, इसी वृत्त खंड को इंगलिश में सेक्टर कहते हैं, सेक्टर is a part of circle, वृत के भाग को हम तरिज्य खंड कहते हैं और यह वृत्त खंड कहेंगे, और इसी चीज को इंगलिश में सेक्टर कहेंगे, तो यह स्कूल का स क्योंकि चार घंटा है इसलिए हमने थोड़ा सा छोटा कर दिया फिर पढ़ाई का ये तीन घंटे का हो गया इसी प्रकार ग्रह कारे का तीन घंटे का हो गया तो हमने एक ही वृत में सभी क्रिया कलापों को दर्शा दिया जो कि पहले हमारे पास लिस्ट के फॉर्म में था ल उमीदे आपको समझ आया होगा, इस तरह से आप किनी भी आकणों को, विभिन प्रकार के आकणों को, ये तो हमने स्कूल में आपके 24 घंटे में बिताये गए समय को ले लिया, आप कुछ भी ले सकते हैं, अपने ही क्लास के बच्चों की हाइट ले और फिर किसी पर्टिकुल वितारेक आप बना सकते हैं, अब मैं आपको दिखाऊंगी एक TLM, TLM में क्या है, हम क्या करेंगे, एक गत्ता लेंगे, सबसे पहले उसको वित के रूप में काट लेंगे, आप किसी भी कलर का ले सकते हैं, और उसके बाद हम अलग-अलग 5 वित काटेंगे, अलग-अलग र एक TLM काटेंगे, और पीछे से एक आइस क्रीम स्टिक चिपका देंगे, जिससे आपका जो वित है, वो खिसक सकेगा, फिर इसको हम अपने कार्ट बोड पे, गत्ते पे, स्टिक कर देंगे, इसके लिए आप एक पिन का प्रेयोग कर सकते हैं, यह SLIDING होगा, जब भी आपक को अपना त्रिज्य खंड बढ़ा करके दिखाना है, तो इस तरह से आप इसे SLID कर सकते हैं, यह बहुत इंट्रिस्टिंग है, यह सभी बच्चे भिन प्रकार के रंगों वाले कागस लेके, कागस थोड़ा सा मोटा लेंगे आप, जिससे SLID होने में वो खराब नहीं होगा और बार-बार SLID होने से यहां से फटेगा भी नहीं, तो इस तरह से आप एक TLM तयार कर सकते हैं, और अपने व्रत्य खंडों को, त्रिज्य खंडों को दिखा सकते हैं, अब आएगा व्रित्ता रेख या पाई ग्राफ खीचना, पाई चार्ट बनाने के लिए आपको बेसिकली तीन वस्तूओं की जरुद पड़ेगी, प्रित्ता रेख बनाते समय, एक तो आपको D का प्रयोग करना होता है, क्योंकि यह D शेप का होता है, इसलिए हम इसे D कहते हैं, इंग्लिश में इसे प्रोट्राक्टर कहते हैं, और हिंदी में इसे आप लोग चांदा कहते हैं, यह बोर्ड पे बराने के लिए है, इसलिए बहुत बड़ा है, और जो आप अपने बॉक्स में रखते हैं, वो थोड़ा सा छोटा होता है, दूसरी चीज जो आपको जरुरत पड़ेगी, वो होता है कमपस, कमपस को हिंदी में परकार कहते हैं, यहां पे आपके कमपस में नीडल होती है, क्योंकि वो जो स्वी है, वो आपकी नोट बुक में इंजर्ट कर देते हैं, या फिक्स हो जाती है, और हमारे पास ये स्टिकर है, ये वेक्यूम वाला है, और ये आपके बोर्ड पे चिपक जाएगा, इधर इनोट येलम आपके यूज होंगे, जब हम वृत बनाएंगे, और फिर उनके त्रिज्य खंड बनाएंगे, और फाइनली वृत्ता रेक बनाएंगे, वृत्ता रेक बनाना सिखाने के लिए, मैं एक उधारन के मदद लोंगी, ये उधारन आप ही के किताब का प्रश्न है, और ये आपके पेज नंबर 76, 76 नंबर प्रिष्ठ पर आपको मिलेगा, इस प्रश्न में नीजे दिये गई सारणी में कक्षा साथ के बच्चों के स्कूल आने के लिए उप्योग में लाए गए साधनों का विवरन दिया गया है, इसे पाई ग्राफ द्वारा निरूपित क करना है, वृत्ता रेक बनाना है इसका, पर आप देख पा रहे होंगे हमारे पास डिग्रीज नहीं है, अंच के माप नहीं दिये हैं, इन्होंने आकडे दिये हैं, वृत के केंदर पर संपूर्ण कोन कितना होता है, 360, 30 खंडों का केंदर कोन 360 के भाग होंगे, जब भी हम बनाएंगे या वृत्त बनाएंगे, तो एक केंदर बिंदू लेंगे और इस केंदर बिंदू में ये जो कोन बनता है, इसको हम त्रिज्य खंड का कोड कहते हैं, और इसको हम त्रिज्य खंड कहते हैं, या एंग्लिश में सेक्टर कहते हैं, अब हम प्रश्न को समझ लेते विभिन साधनों से बच्चे स्विध्याले आते हैं पैदल आने वाले बच्चों की संख्या है 18 साइकल से जाने वाले बच्चों की संख्या है 10 रिक्षे से आने वाले बच्चों की संख्या 8 है कुछ बच्चे मोटर साइकल से आते हैं उनकी संख्या 9 है और बस से आने वाले बच्चों की संख्या 15 है इनका जोड 60 है इसका मतलब हमारे विद्याले में मान लीजिए कुल 60 बच्चे हैं जो विभिन साधनों से हमारे विद्याले आते हैं अब इनी विभिन साधनों से आने वाले बच्चों के आपको वृत्तारेक बनाना है हम एक चार्ट बनाएंगे इस चार्ट में आप देखिए यातायात के साधन लिखे हैं पैदल, साइकल, रिक्षा, मोटर साइकल, बस और इसका योगफल शिक्षार्थियों के संख्या भाग, संख्या भाग कहेंगे या इसको हम संगत आकड़ा भी कह सकते हैं पहली पैदल जाने वाले बच्चों का संगत आकड़ा 18 है, साइकल से आने वाले बच्चों का 10 है, रिक्षे से आने वाले बच्चे 8 हैं, मोटर साइकल से 9 और बस से आने वाले बच्चे 15 हैं, कुल बच्चे 60 होगे साठ को हम लोग कहेंगे कुल आंकडा संपून कोंड का माप निकालने के लिए संपून कोंड तो 360 डिगरी होता है त्रिज्य खंड के कोंड का माप हम लोग निकालेंगे तो किसी भी त्रिज्य खंड के कोंड का माप 360 का ही तो कोई हिस्सा होगा क्योंकि किसी भी वृत में पूर्ण कोन 360 है और त्रिज्य खंड का कोन उसी का एक हिस्सा होता है अब हम बात करेंगे वो निकालते कैसे हैं, कैलकुलेट कैसे करते हैं इसका एक सूत्र है संगत कोन को भाग दे देते हैं कोड ना लिखके हम इसको आकड़ा लिखेंगे संगत आकड़ा, क्योंकि यह आकड़े हैं, कोड तो हम निकालेंगे संगत आकड़े को हम कुल आकड़ों से भाग दे देंगे और इसे फिर हम पूर्ण कोन 360 डिग्री से गुणा कर देंगे इसको हम डिग्री कहते हैं और या फिर अंश कहते हैं पैदल जाने वाले शिक्षार्थियों की संख्या 18 है तो सबसे पहले हम अपना संगत कोंड लेंगे 18 18 बच्चे पैदल आते हैं और कुल विद्याले में बच्चे हैं 60 18 को 60 से भाग देंगे क्योंकि संगत आकड़ा हो गया 18 और कुल आकड़ा हो गया 60 इसे हम 360 से गुड़ा कर देंगे जब हम इसे गुड़ा करेंगे तो गुड़ा करते समय आपको पता ही होगा शूने से शूने काड़ देते हैं 6, 6, 36, 6, 6, 36 होता है और 18 को 6 से मल्टिप्लाई करेंगे जब 18 को 6 से गुड़ा करेंगे तो आता है 108 तो जो त्रिज्य खंड पैदल जाने वाले बच्चों के लिए बनेगा, अठारा बच्चों के लिए बनेगा, उस त्रिज्य खंड के कोण का माप 108 डिगरी होगा. दूसरा साधन है साइकल, साइकल से आने वाले बच्चे हैं दस, तो दस बच्चे संगत कोण हो गए और कुल आकड़ा हो गया साथ, दस को हम साथ से भाग देंगे और फिर अपने पून कोण से गुड़ा कर देंगे. जब आप फिर से वही होगा पून कोण से गुड़ा करेंगे और हम शून्य को कट कर देंगे 6,6,6 और 6 को दस से गुड़ा करके 6 तेंजा 60 डिगरी. अब जो त्रिज्य खंड बनेगा साइकल से आने वाले बच्चों के लिए उसका कोण होगा 60 डिगरी का. जब हम अपना वृत बनाना शुरू करेंगे वृत बनाने के बाद हम अपना त्रिज्य बनाएंगे. त्रिज्य के बाद हम त्रिज्य खंड बनाते जाएंगे. त्रिज्य खंड बनाने के लिए हमें कोडों की आवश्यक्ता होगी और यही वह कोड है जो हम calculate कर रहे हैं या हल कर रहे हैं निकाल रहे हैं तीसरा साधन है रिक्षा रिक्षे से आने वाले बच्चे हैं आपके आठ आठ बच्चों को फिर से कुल आंकडे से भाग देकर 360 से गुणा कर देंगे 8 सिग्जा 48 तो साइकल से आने वाले बच्चों का हमारा निकला था 60 डिग्री का कोड और रिक्षे से आने वालों का निकल गया 48 अब हम करते हैं मोटर साइकल से आने वाले बच्चे मोटर साइकल से आने वाले बच्चे हैं 9 तो अब की बार हमारा संगत कोड हो गया 9 और कुल आंकडे हो गए 60 60 बच्चे हैं और 9 बच्चे हमारे मोटर साइकल से आते हैं तो यह हो गया संगत आंकडा और 60 हो गया कुल आंकडा फिर से आप 360 से गुणा कर दीजिए 6 नाइन जा 54 यह हो गया 54 डिग्री आखरी बच्चा है बस से आने वाले बच्चे बस से आने वाले कुल बच्चे हैं 15 ये हो गया संगत आंकड़ा और कुल आंकड़ा हो गया साथ डिग्री फिर से हम इसे तीन सो साथ से गुणा कर देंगे छे चिक चत्तिस और पंदरा को छे से गुणा करेंगे तो नभ्य नभ्य डिग्री का कोण तो अब हमने क्या किया त्रिज्य खंड बनाने के लिए जो भी हमें कोण की आवश्यक्ता होगी वो कोण हमने निकाले हैं और उन्हीं कोण पर आधारित हम व्रत्तारेक की रचना कर सकते हैं मैंने ये स्क्रीन पे जब हम टच करते हैं तो लाइन्स रह हो जाती है इसलिए मैंने ये रचना पहले ही कर ली है मैं आपको इसे समझा देती हूं सबसे पहले हमने क्या किया है व्रत बनाया किसी भी त्रिज्या का व्रत बना लेंगे अब उस व्रत के अंदर केंद्र बिं त्रिज्य खंडों को बना पाएंगे यहाँ पर हम अपना प्रोट्राक्टर या फिर चांदा रखते हैं इस तरह हम अपना चांदा इस केंद्र बिंदू पे रखेंगे और 108 डिगरी का कोण बनाएंगे 0 आप ये वाला लोगे और इसी से 108 डिगरी का कोण बनेगा यहाँ पर उसके बाद हम अपना चांदा इसी बिंदू पे रखेंगे केंद्र बिंदू पे पर जो रेखा है हम ये वाली तरिज्या लेंगे दूसरी तरिज्या यहाँ से हम 60 डिगरी का कोण बना देंगे फिर इस तरिज्या पे रखे हम 48 डिगरी का कोण बनाएंगे फिर अगली तरिज्या पे रखे हम 54 डिगरी का कोण बनाएंगे और इसी तरह से आखरी कोण 90 डिगरी का बन जाएगा आप इसको जब जोड के देखेंगे सभी कोणों को तो उनका जोड 360 डिगरी होगा 360 डिगरी इसी लिए होगा क्योंकि पूर्ण कोण आपका 360 होता है 108 60 48 54 90 जब आप जोडते हैं तो 360 डिगरी आ जाएगा अब हम बात करते हैं वृत्ता रेक बनाने के लिए जो हमने स्टेप्स फॉलो किये हमने वृत्ता रेक या पाई ग्राफ बनाने के लिए अपने प्रश्न में सबसे पहले कोई त्रिज्या लेकर एक वृत खीचा सबसे पहले हमने एक वृत खीचा त्रिज्या का आप कोई भी माप ले सकते हैं, कोई particular length लेने की जुरत नहीं है, त्रिज्या का मतलब radius, जब भी आप circle बनाओगे, तो किसी भी एक particular radius का आप circle बना दो, उसके बाद पुनह वृत में कोई त्रिज्या खीच कर वृत के आंतरिक शेत्र में चांदे की सहायता से 108 दिगरी के केंद्रिय कोण का त्रिज्य खंड खीचिये, सबसे पहले हमने एक त्रिज्या बनाई, त्रिज्या बनाने के बाद पहला कोण जो पैदा लाने वाले बच्चों के त्रिज्य खंड को दर्शाएगा, उसका माप 108 डिगरी था, हमने 108 डिगरी का कोण बनाया, उस डीगरी, फिर 90 डीगरी और इसी प्रकार हमने केंद्रिय कोड के तृज्य खन खीच लिए आखिर में संगत तृज्य खंडों में अपनाए गए साधनों के नाम लिखे जब भी हम कोई भी वृत्ता रेक बनाएंगे तो हम उसके त्रिज्य खंडों के कोणों को ध्यान में रखते हुए वृत्तारेक तो बना लेंगे लेकिन हम उसे डिस्प्ले कैसे करेंगे, प्रदर्शित कैसे करेंगे हमारे जो भी साधन होंगे या जिस भी विशय पे आपने वृत्तारेक बनाया है उसे वहाँ पर अंकित करना अत्यांत आवश्यक है तो हम अपने वृत्तारेक में उन चीजों को अंकित करते हैं जिस पर बेस्ट वो वृत्तारेक बना है हमने क्या अंकित किया पैदल आने वाले बच्चे, रिक्षे से आने वाले बच्चे, बस से आने वाले बच्चे and so on चित्र को आकर्शक बनाने के लिए विभिन रंगों से रंग दीजिए प्रेजेंटेशन की अपनी एक वैल्यू होती है प्रस्तुती करण की तो आप लोग अपना व्रत्ता रेख जब भी बनाएंगे तो उसे भिन भिन रंगों से अगर रंग देंगे तो बहुत सुन्दर रिखेगा और प्रस्तुती करण भी अच्छा होगा ये व्रत्ता रेख का निरूपन है जो आपके बुक के पेज नंबर 78 पे दिया हुआ है अभी जो मैंने व्रत्ता रेख आपको बना के दिखाया था ये उसी का निरूपन है पैदल आने वाले बच्चे 108 साइकल से आने वाले 60 बच्चे हैं रिक्षे से आने वाले 48 डिग्री के कौंड से दर्शाएंगे, मोटर साइकल से आने वाले 54 डिग्री के कौंड से और बस से आने वाले 70 डिग्री के कौंड से. अब अगर हम बात करें कि बच्चे असल में थे कितने? पैदल आने वाली जैसे 18 बच्चे थे, तो हम यहाँ पर 18 छात्रे या छात्राएं लिख सकते हैं इन तीनों चीजों में कन्फ्यूज नहीं होना है यह तो हो गया जिस विशेपे है या जो भी साधन है जिससे बच्चे स्कूल आते हैं यह हो गया कुल कितने बच्चे हैं और यह हो गया कोड उस त्रिज्य खंड का कोड जो आपके पैदल आने वाले बच्चों को दर्शाता है तो 18 बच्चे पैदल आते हैं पैदल हमें यहां लिखना पड़ेगा आपके त्रिज्य खंड में जब भी आप व्रित्तारिक बनाएंगे और कोड का माप भी हम यहां लिखेंगे 108 डिग्री इसी प्रकार 60 डिग्री, 48 डिग्री, 54 डिग्री, 90 डिग्री और इन सब का जोड हो गया 360 डिग्री, 360 डिग्री पूर्ण कोड का माप होता है शिक्षन के शुरुआत में मैंने लर्निंग आउटकम पर आधारित आपसे दो प्रश्ण कहे थे पूछे थे उन दो प्रश्णों पर अब हम चर्चा करते हैं पहला प्रश्ण था क्या आप बता सकते हैं कि व्रित के पूर्ण कोड का मान कितना होता है या पूर्ण कोड का अंश कितना होता है ये मैंने अपने ही वीडियो में कई बार बताया और शायद आपने ध्यान से सुना होगा तो आपको समझ आया होगा पूर्ण कोड का माप 360 डिगरी होता है क्या आप बता सकते हैं कि दीवार घड़ी के डायल पर लिखी संख्याओं के बीच का कोड कितना होता है किसी भी दीवार घड़ी पर आपके पास 12 संख्याएं लिखी होती है मैं इक घड़ी लेकर आई हूँ इसी प्रश्न को उचित रूप से समझने के लिए आप देख रहे हैं आप ही के घड़ी में आपके घरों में सभी के घरों में घड़िया होंगी दीवार घड़िया उन घड़ियों में कुल संख्याएं कितनी होती हैं 12 ये सब आपको पता है इन्ही 12 संख्याओं में अगर हम इसको इस वृत को अपना वृत बना ले और इस केंद्र बिंदू को इस वृत का केंद्र बिंदू मान ले तो जब हम त्रिज्या खीचेंगे मान लीजिए एक त्रिज्या मैंने 12 संख्या से केंद्र तक कीजी और फिर एक त्रिज्या मैंने 1 संख्या से केंद्र तक कीजी तो उसका कोण कितना होगा आपको मैंने पूरी वीडियो में कई बार सिखाया और पहला प्रश्न भी यही था कि पूर्ण कोण का माप 360 होता है तो पूर्ण कोण का माप हो गया 360 डिग्री अब इसी 360 को हमें कितने भागों में बाटना है बहुत सिंपल है एक से लेके बारा संख्याएं है तो इसी वृत को आपको बारा भागों में बाटना है तो सिंपली हम 360 डिग्री को बारा भागों में बाट देंगे 360 को बारा से भाग देंगे और जब 360 को बारा से भाग देते हैं तो आप सबको बारा का पहाड़ा आता ही है बारा एकम बारा बारा तिया चछतिस और ये शून्य तो तीस डिग्री आपका उत्तर आ जाता है इसका मतलब कोई भी दो क्रमागत संख्याओं में अगर आप तरिज्य खंड बनाते हैं तो इस तरिज्य खंड का माप तीस डिग् कुल तीन संख्याएं की नहीं जा रहे हैं तीन संख्याएं मतलब तीस प्लस टीस प्लस तीस या फिर तीस डिग्री को जब हम तीन से गुणा कर देंगे तो तो पर गजर्य ये तो तो घड़ी तृज्य घंड समझने का व्रत्ता रेक समझने का बहुत अच्छा माध्यम है। इसी प्रकार आपको अपने आसपास और भी कई वस्तुवें हैं जिनसे व्रत्ता रेक समझा जा सकता है या आप व्रत्ता रेक की रचना कर सकते हैं। विभिन आकड़े घट्टे करके। उम्मीद है आपको वीडियो समझ आई होगी और आप इसमें दिया गया TLM और ये अभ्यास कार्य बहुत ही निपूर्ट अगर आप ढूंडेंगे तो हर चीज में गड़ित हैं। नमस्कार प्यारे बच्चों आज हम कक्षा साथ का पार्ट नमबर तीन सांखिकी पड़ेंगे। इसे इंग्लिश में